जय हिंद दोस्तों, आज के इस क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं BA 6th Semester का History Syllabus 2024। ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में देखेंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो दोस्तों फटाफट इस क्लास को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के पास, जितने भी दोस्त हैं व्हाट्सएप पर, ठीक है, कम से कम 5 लोगों को शेयर करिए, 5 नहीं है एक ही दोस्त है एक ही को शेयर करिए, लेकिन इस क्लास को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि यह सिलेबस से संबंधित है आपके 6th semester के और हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, ठीक है, तो इसे शेयर ज़रूर करिएगा। एक बात और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, देखिए आप लोग कंफ्यूज थे, बोल रहे थे सर कि हिस्ट्री और medieval history में क्या अंतर होता है। देखिए दोनों एक ही होता है, ठीक है, इतिहास और मध्यकालीन इतिहास दोनों एक ही होता है। और ध्यान रखिएगा इतिहास एक अलग इतिहास होता है जिसे प्राचीन इतिहास कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? प्राचीन इतिहास कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा अलग होता है इतिहास से, तो चाहे इतिहास कहिए चाहे आप मध्यकालीन इतिहास कहिए, दोनों सेम होता है, कोई अंतर नहीं होता है। प्राचीन इतिहास हमारा अलग होता है। तो 6th semester में हिस्ट्री के सिलेबस के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। चलिए बहुत ही शानदार तरीके से मैं बताऊंगा हिंदी, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, ठीक है। देखिए यहाँ दोस्तों पहले मैं आपको बता दूं कि आप फिफ्थ सेमेस्टर में क्या पढ़े थे, ठीक है। फिफ्थ सेमेस्टर में आप क्या पढ़े थे, देखिए फिफ्थ सेमेस्टर Paper-1 में आप क्या पढ़े थे, BA 6th Semester Paper-1 में आपको क्या पढ़ना है। तो, अ, देखिए BA fifth semester Paper-1 में आप पढ़े थे नेशनलिज्म इन इंडिया, ठीक है, भारत में राष्ट्रवाद, जिसमें 8 यूनिट थे, ठीक है सर। आगे बताइए, देखिए 6th semester में हमको क्या पढ़ना है, Paper-1 में BA 6th semester Paper-1 में पढ़ना है era of Gandhi and mass movement, ठीक है, गांधी और जन आंदोलन का युग, ठीक है। इसमें भी 8 यूनिट है दोस्तों, आठों यूनिट के बारे में हम चर्चा करेंगे क्योंकि हमें 6th semester की तैयारी करनी है और 6th semester पढ़ना भी है, ठीक है। तो अगर आप दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिएगा, बहुत ही शानदार तरीके से क्लास कराई जाती है, ठीक है। तो हमसे, अ, ज़रूर जुड़िए, एक बार अवश्य क्लास कीजिए, हिंदी और इंग्लिश दोनों में बात करेंगे, ठीक है। चलिए 6th semester Paper-1 में क्या पढ़ना है, era of Gandhi and mass movement, Gandhi और जन आंदोलन का युग, ठीक है। इसमें 8 यूनिट है, आठों यूनिट के बारे में बात करेंगे। देखिए पहले यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, गांधी जी का प्रवेश और असहयोग आंदोलन, ठीक है, entry of Gandhi and the non cooperation movement, ठीक है, ये यूनिट 1 था। यूनिट 2 में क्या पढ़ना है, H R A, H S R A और भगत सिंह के मुकदमे के विशेष संदर्भ में भारत में क्रांतिकारी आंदोलन का उदय, ठीक है, ये यूनिट सेकंड है आपका। Rise of revolutionary movement in India with special reference to H R A, H S R A and trial of Bhagat Singh, ठीक है, ये यूनिट सेकंड है आपका।
अब यूनिट थर्ड में आपको क्या पढ़ना है, गदर पार्टी के विशेष संदर्भ के साथ भारत के बाहर क्रांतिकारी आंदोलन का उदय, ठीक है, rise of revolutionary movement outside India with special reference to Ghadar party, ठीक है। चौथे यूनिट में क्या पढ़ना है आपको, साइमन कमीशन नेहरू रिपोर्ट सविनय अवज्ञा आंदोलन, Simon commission Nehru report and sorry the civil disobedience movement, ठीक है, ये यूनिट चार में आपको पढ़ना है। देखिए आठ यूनिट है इसमें, ठीक है। और पांचवा यूनिट आपको क्या पढ़ना है, भारत छोड़ो आंदोलन, ठीक है, द क्विट इंडिया मूवमेंट. छठवां यूनिट क्या है आपका, संवैधानिक संकट, क्रिप्स और कैबिनेट मिशन, ठीक है, constitutional crisis, Cripps and cabinet mission, ये आपका सिक्स यूनिट है, ठीक है। यूनिट सात में आपको पढ़ना है दोस्तों सुभाष चंद्र बोस और भारतीय राष्ट्रीय सेना, ठीक है, Subhash Chandra Bose and Indian National Army. Unit आठ में आपको क्या पढ़ना है, Paper-1 के यूनिट आठ में आपको पढ़ना है माउंटबेटन योजना, विभाजन और स्वतंत्रता, ठीक है, Mountbatten plan, partition and independence. याद रखिए ये Paper-1 है दोस्तों, ठीक है। Paper-1 में आठ यूनिट है और ये सभी, ठीक है, उत्तर प्रदेश के जितने भी विश्वविद्यालय हैं सभी के लिए प्रश्न, प्रश्न पत्र जो वन होता है Paper-1 सभी के लिए अनिवार्य होता है, ठीक है। Paper-2 में आपके ऑप्शनल आते हैं, ठीक है, Paper-2 में ऑप्शनल आते हैं आपके विश्वविद्यालय में, और आप कौन सा पेपर चुने हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन Paper-1 उत्तर प्रदेश के जितने भी विश्वविद्यालय हैं सभी के लिए अनिवार्य है, ठीक है। तो Paper-1 में आठ यूनिट है, ज़बरदस्त तैयारी करेंगे, ठीक है। चलिए इसमें आपको Paper-2 में आपको पढ़ाने का प्रयास करते हैं। उसके पहले मैं Paper-2 में पढ़ाने से पहले आपको मैं कुछ बता दूं, BA 5th semester के Paper-2 में आप क्या पढ़े थे और BA 6th semester Paper-2 में आपको क्या पढ़ना है, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ बता रहा हूँ, बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा। देखिए BA 5th semester में Paper-2 में आप पढ़े थे जो ऑप्शनल था, हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न वर्ल्ड चौदह सौ तिरपन से अट्ठारह सौ पंद्रह एडी, ठीक है, आधुनिक विश्व का इतिहास चौदह सौ तिरपन से अठारह सौ पंद्रह ईस्वी तक आप पढ़े थे इसमें, ठीक है, BA 5th semester में। BA 6th semester Paper-2 में भी आपको वही पढ़ना है, लेकिन इसमें थोड़ा चेंज है, बहुत ध्यानपूर्वक देखिएगा। देखिए BA 6th semester में Paper-2 के आपको पढ़ना है हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न वर्ल्ड, ठीक है, ये भी ऑप्शनल ही था, आधुनिक विश्व का इतिहास। इसमें देखिए चौदह सौ तिरपन से अठारह सौ पंद्रह ईस्वी तक पढ़े थे, लेकिन इसमें हम लोग अठारह सौ पंद्रह से उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी तक पढ़ेंगे, बहुत ही ध्यानपूर्वक देखिएगा, ठीक है। BA 6th semester Paper-2 में जो हिस्ट्री ऑफ मॉडर्न वर्ल्ड है, आधुनिक विश्व का इतिहास, इसमें दोस्तों अठारह सौ पंद्रह से उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी तक पढ़ना है, ठीक है। और BA 5th semester में चौदह सौ तिरपन से अठारह सौ पंद्रह ईस्वी तक पढ़े थे, ठीक है। इस बात को याद रखिएगा, जहाँ ख़त्म हुआ था अठारह सौ पंद्रह वहीं से शुरू हुआ है अठारह सौ पंद्रह से, अब पढ़ेंगे उन्नीस सौ पैंतालीस, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों अब आपका कन्फ्यूजन दूर हो गया होगा, ठीक है, आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे कि BA 6 semester Paper-2 में क्या पढ़ना है, ठीक है।
चलिए BA six semester paper two में आपको ये पढ़ना है, इसमें आठ यूनिट है, आठों यूनिट के बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए देखिए, इसमें पहला यूनिट आपको क्या पढ़ना है, जर्मनी और इटली का एकीकरण, ठीक है, unification of Germany and Italy. Second unit में आपको क्या पढ़ना है, प्रथम विश्व युद्ध के कारण, ठीक है, cases leading to first world war, ठीक है। अगला देखेंगे, अगला यूनिट क्या है आपका, तीसरे यूनिट में दोस्तों पढ़ना है आपको पेरिस शांति सम्मेलन और वर्साय की संधि, ठीक है, Paris peace convention and treaty of Versailles, ठीक है, ये आपका तीसरा यूनिट है। चौथे यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, राष्ट्र संघ संगठन उपलब्धियां और विफलता, ठीक है, League of Nations organisation achievements and failure, ठीक है, यूनिट चार में आपको पढ़ना है। और यूनिट पाँच में आपको क्या पढ़ना है, बहुत ध्यान से देखिएगा, रूस में साम्यवाद का उदय, बोल्शेविक क्रांति, ठीक है, rise of communism in Russia, the Bolshevik revolution, ठीक है, ये आपको पाँचवें यूनिट में पढ़ना है। और छठे यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, तानाशाही का उदय, मुसोलिनी और हिटलर, ठीक है, rise of dictatorship and Mussolini, sorry and नहीं है, ध्यान दीजिएगा, rise of dictatorship Mussolini and Hitler, ये आपका सिक्स यूनिट है, ठीक है। चलिए यूनिट नंबर सात में आपको क्या पढ़ना है दोस्तों, विश्व मामलों में संयुक्त राष्ट्र अमेरिका, आर्थिक मंदी और एफ डी रूजवेल्ट की नई डील, ठीक है, United States in world affairs, economic depression and new deal policy of F D Roosevelt, ठीक है, ये सातवां नंबर यूनिट में है। आठवां यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, द्वितीय विश्व युद्ध एवं संयुक्त राष्ट्र संघ के लिए अग्रणी कारक, ठीक है, factor leading for second world war and UNO, आपको आठवें यूनिट में पढ़ना है, ठीक है। Paper-2 में जो ऑप्शनल था दोस्तों, इसमें आगे देखेंगे आपका अगला इसमें क्या पढ़ना था, ठीक है। देखिए BA 5th semester में दोस्तों आप लोग क्या पढ़े थे, BA 5th semester में आपका सेकेंड पेपर में था ऑप्शनल में socio cultural and economics history of modern India, ठीक है, आधुनिक भारत का सामाजिक सांस्कृतिक और आर्थिक इतिहास 1700 ईस्वी से 19 ईस्वी तक, ये फिफ्थ सेमेस्टर में आप पढ़े थे, ठीक है। इसमें भी 8 यूनिट था। अब 6th semester में आपको क्या पढ़ना है, चलिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ, बहुत ध्यान से देखिएगा। देखिए BA 6th semester में आपको वही पेपर पढ़ना है, ठीक है। Paper-2 में आपको वही पढ़ना है, socio cultural and economics history of modern India, ठीक है, 1700 से 1900 एडी, यानी आधुनिक भारत का जो सामाजिक सांस्कृतिक और आर्थिक इतिहास है 1700 ईस्वी से 1900 ईस्वी तक, इसमें आपको 8 यूनिट पढ़ना है। लेकिन एक बात याद रखिएगा दोस्तों, ये जो आपका पेपर सेकेंड है 6th semester में, ये इसमें आपके जो 8 यूनिट हैं, आठों यूनिट चेंज हो जाएंगे, ठीक है। जो आप फिफ्थ सेमेस्टर में पढ़े थे वो 6th semester में आपके यूनिट चेंज हो जाएंगे, लेकिन पेपर का नाम सेम रहेगा, ठीक है। इस पॉइंट को याद रखेंगे। चलिए 8 यूनिट के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। देखिए आठों यूनिट हम आपको बता देते हैं। यूनिट फर्स्ट में आपको पढ़ना है सत्रह सौ ईस्वी से जो उन्नीस सौ ईस्वी तक आपको पढ़ना है। इसमें आठ यूनिट पढ़ना है। यूनिट फर्स्ट है आपका सामाजिक एवं आर्थिक सुधार आंदोलन, ठीक है, social and religious reformation movement, ठीक है, ये यूनिट फर्स्ट है। यूनिट सेकंड में आपको पढ़ना है मुस्लिम समाज में सुधार, ठीक है, रिफॉर्म्स इन मुस्लिम सोसाइटी। चलिए आगे बढ़ते हैं, तीसरा यूनिट देखते हैं आपको क्या पढ़ना है इसमें। औपनिवेशिक काल के दौरान भू राजस्व प्रणाली, अस्थायी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी और महालवारी प्रणाली, ठीक है, land revenue system during colonial period, ठीक है, permanent settlement, Ryotwari and Mahalwari system. Unit third है। यूनिट फोर्थ में आपको क्या पढ़ना है, ब्रिटिश काल में भारतीय हस्तकला का पतन, ठीक है, decline of India handcraft in British period, ठीक है, ये यूनिट चार है आपका। अगला देखेंगे आपका, देखिए पांचवा यूनिट है आपका कृषि का व्यवसायीकरण और भारत पर इसका प्रभाव, यूनिट पाँच में है आपका। इसमें क्या है आपका, commercialisation of agriculture and its impact on India, ठीक है, यूनिट पाँच है। यूनिट छठवां आपका क्या है, धन के निष्कासन का सिद्धांत, ठीक है, theory of drain of wealth, ठीक है, ये सिक्स यूनिट है। सातवें यूनिट में आपको क्या पढ़ना है भैया, सातवें यूनिट में पढ़ना आपको रेलवे का विकास और एवं उसका प्रभाव, ठीक है, रेलवे का विकास एवं उसका प्रभाव, development of railway and its impact, ठीक है। आठवें यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, औपनिवेशिक काल में बैंकिंग प्रणाली का विकास, development of banking system in colonial period, ठीक है। आठ यूनिट है, आठों यूनिट आपको ज़बरदस्त तरीके से पढ़ाया जाएगा, ठीक है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। चलिए इसमें आपको मैं कुछ आगे पढ़ाता हूँ, ध्यान दीजिएगा। देखिए बी ए फिफ्थ सेमेस्टर के Paper-2 में जो ऑप्शनल था इसमें आप पढ़े थे दोस्तों ethics and commercial utility history, यानी इतिहास की नैतिकता और व्यावसायिक उपयोगिता। इसमें आठ यूनिट आप लोग पढ़े थे। अब भैया आपको बताएंगे कि BA 6th Semester में आपको क्या पढ़ना है, ठीक है। देखिए बहुत ध्यान से देखिएगा, BA 6th Semester में भी आपको वही पढ़ना है। देखिए क्या पढ़ना है भैया, history and its professional utility, ये ऑप्शनल था, ठीक है, इतिहास और इसकी व्यावसायिक उपयोगिता। इसमें भी आठ यूनिट है, आठों यूनिट के बारे में चर्चा करेंगे, किस किस यूनिट पे आपको ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे, ध्यान से पढ़िएगा। चलिए BA 6th Semester Paper-2 में आपका इतिहास और इसकी व्यावसायिक उपयोगिता है, आठ यूनिट है, आठों यूनिट के बारे में चर्चा करेंगे। देखिए पहला यूनिट है दोस्तों आपका, पहले यूनिट में पढ़ना है पुरालेख एवं संग्रहालय का उपयोग, ठीक है, use of archives and, uh, museum, ठीक है। यूनिट टू में क्या पढ़ना है, इतिहास में मानचित्र का उपयोग, use of map in history, ठीक है। चलिए तीसरे यूनिट में देखेंगे आपका क्या है, पुस्तकालयों का महत्व, इम्पोर्टेंस ऑफ लाइब्रेरीज, ठीक है। चौथे यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, स्थानीय विरासत, मंदिर और तीर्थ स्थल, ठीक है, local heritage, temples and shrines, ठीक है, ये आपका यूनिट चार है।
अगला देखेंगे पांचवा यूनिट आप में आपको क्या पढ़ना है दोस्तों, स्थापत्य स्मारकों के लिए पर्यटन, ठीक है, टूरिज्म फॉर आर्किटेक्चरल मोमेंट्स, ठीक है, ध्यान रखेंगे। पांचवा यूनिट है। छठवां यूनिट है आपका इतिहास में पर्यावरण का संरक्षण, perspective of environment in history, ठीक है, ये छठा है आपका, छठा यूनिट है। सातवां यूनिट देखेंगे भैया क्या है, बहुत ज़बरदस्त है। सातवां यूनिट है आपका भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी के विकास का एक ऐतिहासिक सर्वेक्षण, ठीक है, a historical survey of development of science and technology in India, ठीक है। आठवें यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, पत्रकारिता में इतिहास का उपयोग, प्रिंट और इलेक्ट्रिक मीडिया, ठीक है, use of history in journalism, print and electric media, ठीक है। उम्मीद है दोस्तों आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा यह क्लास, ठीक है। शेयर ज़रूर करिएगा, आपसे रिक्वेस्ट है और ये आपकी जिम्मेदारी भी है, ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। कम से कम एक लोग को व्हाट्सएप पर शेयर करिए, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा, ठीक है। अगर आप हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। बोले थे हम छठे सेमेस्टर में ज़बरदस्त तैयारी करेंगे, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।